महाभारत की कथा, Arjun Aur Chidiya Ki Ankh. ये द्वापार युग के उन दिनों की बात है जब पांचों पांडव और कौरव गुरु द्रोणाचार्य से अपनी शिक्षा ग्रहण कर रहे थे। उन दिनों पांडव धनुर्विद्या का ज्ञान प्राप्त कर रहे थे। एक दिन गुरु द्रोणाचार्य ने उनकी परीक्षा लेने का विचार किया। परीक्षा के लिए गुरुदेव ने पांचों पांडव युधिष्ठिर, भीम, अर्जुन, नकुल और सहदेव के साथ-साथ कौरवों को भी जंगल में बुलाया और एक पेड़ के सामने ले जाकर खड़ा कर दिया और कहा, शिष्यों, आज आप सभी का परीक्षा का दिन है। आज इस बात की परीक्षा होगी कि मेरे द्वारा दी गई धनुर्विद्या से आप सभी ने कितना सीखा है। इसके बाद गुरु द्रोणाचार्य ने उस पेड़ की तरफ इशारा करते हुए कहा, वहां देखो, उस पेड़ पर एक नकली चिड़िया लटकी है। मैं चाहता हूं कि आप सभी एक-एक करके उस चिड़िया की आंख पर निशाना लगाए और तीर सीधा आंख के बीचों बीच उसकी पुतली पर जाकर लगना चाहिए। क्या आप सभी समझ गए? इस पर सभी ने सहमति में अपना सिर हिला दिया। गुरु द्रोणाचार्य ने सबसे पहले युधिष्ठिर को आगे बुलाया और तीर कमान उसके हाथों में थमाते हुए उससे पूछा, बस तुम्हें इस समय क्या-क्या दिख रहा है? इस पर युधिष्ठिर ने जवाब दिया, गुरुदेव, आप मेरे भाई, ये जंगल, पेड़, पेड़ पर बैठी चिड़िया, पत्ते आदि सब कुछ दिखाई दे रहा है। यह सुनकर द्रोणाचार्य ने युधिष्ठिर के हाथ से तीर कमान लिया और कहा कि वह इस परीक्षा के लिए अभी तैयार नहीं है। इसके बाद उन्होंने भीम को आगे बुलाया और उसके हाथों में भी तीर कमान थमा लिए। फिर उन्होंने भीम से पूछा, उसे क्या-क्या दिख रहा है? इस पर भीम ने जवाब दिया कि उसे भी गुरु द्रोणाचार्य, उसके भाई, पेड़, चिड़िया, धरती व आसमान सब कुछ दिख रहा है। गुरु द्रोणाचार्य ने उसके हाथों से भी धनुष बाण वापस ले लिया और उसे अपने स्थान पर जाकर खड़े रहने को कह दिया। इस प्रकार गुरुदेव ने एक-एक करके नकुल, सहदेव और सभी कौरव पुत्रों को बुलाया और उनके हाथों में धनुष बाण थमाते हुए उनसे भी यही सवाल पूछा। उन सभी का जवाब भी कुछ इसी प्रकार आया कि उन्हें गुरुदेव, भाई, जंगल, उसके आसपास की चीजें और पेड़ आदि दिख रहे हैं। इन जवाबों के बाद उन्होंने सभी को अपने-अपने स्थान पर वापस भेज दिया। अब बारी अर्जुन की थी। गुरुदेव ने उसे आगे बुलाया और धनुष बाण उसके हाथ में दे दिया। फिर उन्होंने अर्जुन से पूछा, बस बताओ कि तुम्हें क्या दिख रहा है? अर्जुन ने कहा, मुझे सिर्फ उस चिड़िया की आंख दिखाई दे रही है गुरुदेव। गुरुदेव ने पूछा, और क्या दिख रहा है तुम्हें? अर्जुन ने कहा, मुझे उस चिड़िया की आंख दिखाई दे रही है गुरुदेव।
गुरुदेव ने पूछा, और क्या दिखाई दे रहा है तुम्हें? अर्जुन ने कहा, मुझे सिर्फ उस चिड़िया की आँख दिखाई दे रही है, आँख के अलावा कुछ नहीं दिख रहा। और ये सुनकर अर्जुन चिड़िया की आँख के अलावा कुछ नहीं देख रहा। गुरु द्रोणाचार्य मुस्कुराए और कहा, तुम इस परीक्षा के लिए तैयार हो, निशाना लगाओ बस। गुरु का आदेश मिलते ही अर्जुन ने चिड़िया की आंख पर तीर मारा और तीर सीधे उसके लक्ष्य पर जा लगा। दोस्तों, इस कहानी से हमें सीखने को मिलता है कि सफलता प्राप्त करने के लिए हमारा ध्यान सिर्फ अपने लक्ष्य पर होना चाहिए। और इसी के साथ अर्जुन की ये कहानी यहाँ पर समाप्त होती है। यह आपको कैसे लगी हमें जरूर बताइए।